Hello friends, welcome to mrk mechanical. यहाँ पे देखिए हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, hundred important question fluid mechanics के देखेंगे हम यहाँ पे। और देखिए ये आपका रहेगा अप्रेंटिसशिप और MECHANICAL ASSISTANT पोस्ट के लिए, जो इंडियन ऑयल में जो जगह निकलती हैं, ठीक है, वैकेंसी निकलती है अप्रेंटिसशिप के लिए और MECHANICAL ASSISTANT। ये बेसिकली MECHANICAL के लिए वीडियो है, ठीक है, सिविल के लिए भी चलेगा, सिविल और MECHANICAL दोनों के लिए। और ये आपका देखो IOCL Panipat, IOCL Mathura और IOCL Haldia के लिए, ठीक है, स्पेशल फॉर इंडियन ऑयल। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ तो थोड़ा लंबा जाएगा वीडियो। और आपको बता दूँ, देखो मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में, तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना है, ठीक है। मैं वन थाउजेंड लाइक आपसे माँगता हूँ कि वन थाउजेंड लाइक इस वीडियो को करने हैं आपको, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे pascal second the unit of, pascal second किसका यूनिट होता है बताइए। देखिए मैंने विद आंसर यहाँ पे लिखा है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो आंसर, यहाँ पे आंसर सी है, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ा देख लीजिए, पास्कल सेकंड आपका, पास्कल सेकंड यूनिट होता है आपका डायनामिक विस्कोसिटी का, ठीक है, क्लियर यहाँ पे। अब डायनामिक विस्कोसिटी देखिए आपका फॉर्मूला क्या होता है, tau is equal to mu D U upon D Y होता है, क्लियर। यहाँ पे डायनामिक विस्कोसिटी होती है ये म्यू, ठीक है, और टाउ होता है आपका शियर स्ट्रेस, क्लियर। अब देखिए जो डायनामिक विस्कोसिटी होती है, बेसिकली विस्कोसिटी को ही हम डायनामिक विस्कोसिटी बोलते हैं। यहाँ पे देखिए विस्कोसिटी की एक तो यूनिट, अब यहाँ पे मैं यूनिट बता दे रहा हूँ कितनी कितनी यूनिट पूछी जाती हैं। एक तो होती है पास्कल सेकंड, एक यूनिट ये हो गई। इसके बाद होती है newton second per metre square, ठीक है, एक यूनिट ये हो गई। एक सी जी एस में होती है, एक सी जी एस में होती है poise, P O I S E, poise. और पॉइज को हम कैसे लिख सकते हैं, dyne, dyne second per centimetre square, ठीक है, एक ये होती है। उसके बाद देखिए मैं आपको एक और बता दूं यूनिट, एक पॉइज बराबर होता है ना पी ओ आई एस ई, एक पॉइज बराबर होता है zero point one newton second per metre square. ये इतनी सारी यूनिट होती हैं एक डायनामिक विस्कोसिटी की, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है an ideal fluid is, ideal fluid कौन सा होता है भाई, देखिए इसका आंसर हो जाएगा B answer, frictionless and incompressible, ठीक है, फ्रिक्शनलेस एंड इनकम्प्रेसिबल होते हैं। देखिए आइडियल फ्लूइड की मैं और भी कंडीशन बता दे रहा हूँ। आइडियल फ्लूइड जो होते हैं वो उसकी विस्कोसिटी होती है आपकी वो जीरो होती है, ठीक है, सरफेस टेंशन होती है सिग्मा इक्वल टू वो भी जीरो होगा, और इनकम्प्रेसिबल होगा, ये आपका इनकम्प्रेसिबल ये कंडीशन एक है, ठीक है, फ्रिक्शनलेस होता है, फ्रिक्शनलेस हो गया, ठीक है। जो भी कंडीशन है चार कंडीशन बता दी मैंने। और एक और कंडीशन है आपकी टाउ shear stress वो भी जीरो होता है। तो पांच कंडीशन हो गई, ठीक है। क्या क्या कंडीशन होगी आपका, जो विस्कोसिटी होती है वो भी जीरो हो गई, सरफेस टेंशन जीरो हो गया, फ्रिक्शन लेस इनकम्प्रेसिबल हो गया, उसके बाद आ, आपकी शियर स्ट्रेस वो भी जीरो हो गया। तो ये आइडियल फ्लूइड की कंडीशन है, क्लियर। और यहाँ पर रियल फ्लूइड की बात करूँ मैं, रियल फ्लूइड में क्या होता है, विस्कोसिटी और कंप्रेसिव फ्लूइड कंप्रेसिबल दोनों होता है। तो चलिए यहाँ पे आपको पता चल गया होगा, बी आंसर हो गया फ्रिक्शन लेस इनकम्प्रेसिबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the unit of kinematic viscosity. तो मैंने आपकी बताया था अभी यूनिट काइनेमेटिक विस्कोसिटी की, अभी डायनामिक विस्कोसिटी की यूनिट बताई थी आपको, ठीक है, डायनामिक विस्कोसिटी की यूनिट बताई थी, अभी मैंने डायनामिक विस्कोसिटी की यूनिट बताई थी आपको। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा काइनेमेटिक विस्कोसिटी का वो हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड, ठीक है। यहाँ पे देखिए काइनेमेटिक विस्कोसिटी जो होती है वो V small V is equal to mu upon rho होती है, मतलब डायनामिक विस्कोसिटी अपॉन डेंसिटी, ये होती है काइनेमेटिक विस्कोसिटी, ठीक है। अब इसकी यूनिट हम देख लेते हैं, इसमें यूनिट क्या क्या होती है। देखिए यूनिट होती है आपकी मीटर स्क्वायर पर सेकंड होती है, एक होती है सी जी एस में सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड, और एक होती है स्टॉक, ठीक है, एस टी ओ के ई, ठीक है, एक स्टॉक होती है। और one stoke is equal to होता क्या है, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, वन स्टॉक, ठीक है, वन स्टॉक is equal to होता है टेन टू माइनस के फोर मीटर स्क्वायर पर सेकंड, ठीक है। ये इसके इतने सारे क्वेश्चन बन गए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है, लाइक कर देना वीडियो को, वन थाउजेंड लाइक चाहिए मुझे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे एक ये न्यूमेरिकल है, इसको हम लास्ट में देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मैं करा दूंगा इसको, ये मैं सोचना है कि मैं करवा नहीं रहा हूँ, लास्ट में न्यूमेरिकल करा दूंगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है ये। The viscosity of gas, gas के केस में अगर विस्कोसिटी होगा तो क्या होगा। देखिए आंसर इसका बी है, increase with increase in temperature. देखिए टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे, ठीक है, देखिए गैस के केस में जब टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो विस्कोसिटी होती है वो इंक्रीज होती है, ठीक है। ये लिक्विड के केस में अगर करी जाए बात तो वहाँ पे डिक्रीज होगी, समझ गए। देखिए देखो गैस की कंडीशन ले लो, एक लिक्विड की कंडीशन ले लो, यहाँ पे तो टेम्परेचर यहाँ पे टी फॉर टेम्परेचर, टेम्परेचर यहाँ पे बढ़ाएंगे तो लिक्विड के केस में क्या होगा, ये गैस के केस में भी विस्कोसिटी होगी म्यू, वो भी बढ़ेगी, ठीक है, कंडीशन। और इसमें टेम्परेचर अगर बढ़ाएंगे, ठीक है, टी फॉर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो यहाँ पे विस्कोसिटी होगी वो नीचे जाएगी, कम होगी। विस्कोसिटी कम होने का मतलब क्या होता है कि आपका जो द्रव है जो भी है वो आपका पतला होता जाएगा, थिन होता जाएगा, क्लियर। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा विस्कोसिटी गैस के केस में वो इंक्रीज होती है टेम्परेचर बढ़ाने पर, तो बी होगा आंसर। और लिक्विड के केस में डिक्रीज होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन देखिए, Newton's law of viscosity related, Newton law of viscosity क्या होता है भाई? Shear stress and rate of angular deformation, ठीक है, यही होता है। तो यहाँ पे न्यूटन लॉ ऑफ विस्कोसिटी क्या होता है? Tau is equal to mu d u upon d y, ठीक है, tau is equal to mu d u upon d y. Yes, ये डायनामिक विस्कोसिटी है, शियर स्ट्रेस है, ये वेलोसिटी ग्रेडियंट है। क्लियर। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगे, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन देखिए, the position of centre of pressure on a plane surface immerse vertically in a static mass of fluid is. देखिए पोजीशन आपको बतानी है सेंटर ऑफ प्रेशर की, आ, जब बॉडी आपकी इमर्स है vertical in a static mass of fluid is, तो यहाँ पे सी आंसर हो जाएगा always below the centroid of the area, ठीक है। इसको मैं समझाता हूँ भाई। तो यहाँ पे देखिए आंसर इसका सी था, ठीक है। यहाँ पे जैसे मान लो एक बॉडी है, ठीक है, मैं आपको समझा दे रहा हूँ। यहाँ पे मान लो एक बॉडी है, यहाँ पे तीन पॉइंट मान ले रहे हैं, यहाँ पे आपका मेटा सेंटर है, यहाँ सी जी है इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी, और यहाँ पे सेंटर ऑफ प्रेशर, ठीक है, एच पी भी लिख देते हैं इसको। तो centre of pressure, centre of pressure होता है वो सी जी से नीचे होता है, ठीक है, सी जी से नीचे होता है। तो वहाँ पे कह रहा है कि always below the centre of the area, ठीक है, सेंटर ऑफ एरिया के नीचे होता है, ये आपका कंडीशन होती है सेंटर ऑफ बायोन्सी में। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं आप। नेक्स्ट देखिए सेंटर ऑफ बायोन्सी ऑलवेज, तो सेंटर ऑफ बायोन्सी होती है वो ऑलवेज क्या होती है भाई, coincide with the centroid of the volume of displayed, ठीक है। देखिए सेंटर ऑफ बायोन्सी मैं आपको बता दूं, बायोन्सी आपको क्या होती है, बायोन्सी बेसिकली होती क्या है, जैसे मान लो आपका फ्लूइड है, ठीक है, फ्लूइड फ्लो कर रहा है और आपकी कोई बॉडी है वो उछाल की प्रवृत्ति कर रही है, मतलब फ्लो कर रही है ऊपर, उछल रही है, ठीक है। तो यही होती है एक, एक टेंडेंसी ऑफ बॉडी, ठीक है, जो फ्लो कर रही है वही होती है आपकी बायोन्सी। तो यहाँ पे, यहाँ पे जो आंसर होगा वो coincide with centroid of the volume of fluid displayed, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मेटासेंट्रिक हाइट, ये बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Metacentric height for small value of angular heel is the distance between the, वो कह रहा है मेटासेंट्रिक हाइट में मतलब क्या चेंज होगा, एंगुलर, थोड़ा सा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करेंगे हम, डिस्टेंस थोड़ा सा करेंगे तो क्या होगा। देखिए इसमें क्या है, centre of the gravity and metacentre. देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, मेटासेंट्रिक हाइट पूछ रहा है। तो मैंने आपको देखो एक बॉडी बताई थी अभी, एक बॉडी है, ठीक है, ये कोई बॉडी है, यहाँ पे एम है मेटासेंटर, ये आपका सी जी है और ये आपका सेंटर ऑफ बायोन्सी है। तो यहाँ पे मेटा सेंटर, ठीक है, और सी जी के बीच की जो दूरी होती है वो वही होती है आपकी एच एम, मेटासेंट्रिक हाइट होती है। तो वही कह रहा है, ये होता है centre of the buoyancy and metacentre, इसके बीच की दूरी होती है वो आती है आपकी मेटासेंट्रिक हाइट। तो आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है, B M I S B G करके पढ़ा होगा। मेटासेंट्रिक जो हाइट होती है, ठीक है, मेटासेंट्रिक हाइट वो M B minus B G करके कुछ पढ़ा होगा आपने, ठीक है, बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए the increase in metacentric height, ठीक है, मेटासेंट्रिक हाइट आप बढ़ाएंगे तो क्या होगी, यहाँ पे समझिए, देखिए इंक्रीज स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी, decrease stability, increase comfort of passengers and decrease comfort of passenger. यहाँ पे देखिए मैं आपको बता दूं, मेटासेंट्रिक हाइट जितनी भी बढ़ाते जाएंगे उतना ही मतलब स्टेबिलिटी आपकी क्लियर होती जाएगी, सही होती जाएगी। ये तो ऑप्शन आपका क्लियर अच्छा है, मतलब ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए मेटासेंट्रिक हाइट, मतलब फिर भी बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाने की कंडीशन पर बोला है तो इनकी स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी, ठीक है, इंस्टेबिलिटी बढ़िया रहेगी। तो पहला तो ये हो गया सही। उसके बाद इंक्रीज कंफर्ट ऑफ पैसेंजर, ठीक है, ये भी हो सकता है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो हम फर्स्ट और थर्ड देखते हैं, ठीक है, इसमें कहीं है फर्स्ट और थर्ड, तो ये ऑप्शन है, ठीक है, तो यही हो जाएगा आपका। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, द इंक्रीज मेटासेंट्रिक हाइट, और मेटासेंट्रिक हाइट को हम बढ़ाते हैं तो क्या होगा। यहाँ पे देखिए इंक्रीज स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी बढ़ेगी, decrease stability, increase comfort passenger and decrease comfort, comfort for passenger. तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, देखिए जब हाइट हम बढ़ाते हैं तो इंक्रीज स्टेबिलिटी आपकी होती है। उसके बाद देखिए आपका होगा इंक्रीज कंफर्ट फॉर पैसेंजर, ठीक है, कंफर्ट मिलेगा पैसेंजर्स को, पैसेंजर्स को कंफर्ट मिलेगा, ठीक है, तो ये फर्स्ट और थर्ड हो जाएगा, तो उसका आंसर हो जाएगा भाई ए आंसर हो जाएगा, क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे मेटासेंट्रिक हाइट के लिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखिए, the point of the immerse body through which the resultant pressure of the liquid may be taken to act is known as, ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है क्या हो। तो देखिए इसका आंसर भाई हो जाएगा सी आंसर हो जाएगा सेंटर ऑफ प्रेशर, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। तो सेंटर ऑफ प्रेशर आपको मैंने बता चुका हूँ। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब। यहाँ पे देखो जल्दी जल्दी क्वेश्चन को ख़त्म करते हैं, सौ क्वेश्चन बहुत देर में ख़त्म होंगे। The specific volume of the liquid is the reciprocal of, देखिए स्पेसिफिक वॉल्यूम ऑफ लिक्विड, तो स्पेसिफिक वॉल्यूम ऑफ लिक्विड क्या होता है भाई, रेसिप्रोकल क्या होता है, बी आंसर हो जाएगा मास डेंसिटी, ठीक है। तो डेंसिटी आपकी होती है भाई, ठीक है, डेंसिटी क्या होगा भाई, देखिए डेंसिटी क्या होगा, rho is equal to M upon V होता है, ठीक है। और स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या होता है भाई, V is equal to small V is equal to ये होता है वी अपॉन एम, मतलब अपोजिट होता है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन रो, क्लियर। तो यहाँ पे कुछ डेंसिटी के बारे में बता दूँ, ठीक है। यहाँ पे एच टू ओ की जो डेंसिटी होती है वो, वो क्या होती है भाई, वन थाउजेंड किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और यहाँ पे रो एच जी की क्या होती है, पारा की जो मरकरी होती है वो होती है तेरह छः सौ किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और देखिए डेंसिटी ऑफ एयर की होती है आपकी one point two kilogram पर मीटर क्यूब। ये लिख लेना सारे पॉइंट हैं। और डेंसिटी ऑफ ऑयल की होती है, ऑयल की देखो अलग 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 होती है, आपकी होती है सात सौ से आठ सौ के बीच में। जैसे आपका, अ, पेट्रोल डीजल है, ठीक है, सात सौ से आठ सौ के बीच में ये होती है, क्लियर। तो चलिए यहाँ पे रेसिप्रोकल ऑफ, ये स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या लिक्विड का रेसिप्रोकल जो होता है वो मास डेंसिटी होता है, तो बी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखो थोड़ा टाइपिंग में मतलब छोटा लिख गया है, कोई दिक्कत नहीं, समझना, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। According to Archimedes principle if body is immersed partially और fully in a fluid then the buoyancy force is the weight of the liquid displaced by the by the body. तो इसको क्या आंसर होगा इसका, ठीक है, बताइए इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा भाई इक्वल, ठीक है, इक्वल आंसर हो जाएगा इसका। देखिए आर्किमिडीज प्रिंसिपल को आपने बहुत बार पढ़ा होगा, इंपॉर्टेंट है ये। जैसे आपका बॉडी, ये आपका फ्लो हो रहा है, यहाँ पे आपकी बॉडी है, कुछ तैर रही है इसमें, ठीक है, ये फ्लो है आपका यहाँ पे। तो ये क्या है, बॉडी है ना, ये फ्लो को उतना ही हटाएगी जितना इसका वॉल्यूम होगा बॉडी का, इतना इतना वॉल्यूम दिख रहा है इतना ही हटाएगी। तो तभी तो कह रहा है वो कि if the body is immerse partially और fully in a fluid the buoyancy force is equal, equal the weight of the fluid displace by the body. मतलब बॉडी के द्वारा जितना भी फ्लूइड डिस्प्लेड, डिस्प्लेस्ड हुआ है वहाँ से, ठीक है, ये इतना इतना जैसे आपका ये फ्लूइड है और बॉडी इसके अंदर ऐसे करके रखोगे तो इतना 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 अंदर घुस जाएगी कि नहीं, ठीक है, इतना ही ये वॉल्यूम होगी वही डिस्प्लेस करेगी, वही इस वेट के बराबर होगी, लिक्विड के वेट के बराबर, क्लियर। तो तभी कह रहा है equal to the weight of the displace by the body, clear. तो चलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल होता है, ठीक है, आर्किमिडीज, आर्किमिडीज का सिद्धांत है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, what is the correct formula for absolute pressure. तो एब्सोल्यूट प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, P absolute equal to P A T M plus P atmosphere, ठीक है, पी गेज होता है, क्लियर। तो यहाँ पे कौन सा होगा, ये यहाँ पे पी एब्सोल्यूट ये तो गलत है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। तो ये कौन सा आंसर होगा इसमें से, ये होगा, ठीक है, डी आंसर होगा आपका पी एब्सोल्यूट इक्वल टू, देखिए तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा भाई वो डी होगा, ठीक है। आपने पढ़ा होगा पी एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट प्रेशर होता है वो P A T M atmosphere pressure plus P gauge pressure होता है, ठीक है, ये होता है। तो देखिए इसका जो आंसर इसमें दे रखा है, इसने ये आंसर दे रखा है वो थोड़ा गलत टाइपिंग होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इसमें जो आंसर होगा वो होगा आपका P absolute equal to P A T M plus P gauge pressure, तो डी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। PDF आपको मिल जाएगी तो उसमें आपको सही करके दिया जाएगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा राइट कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है when is liquid said to be not a boiling of vaporised state, ठीक है, ये कह रहा है व्हेन ए लिक्विड, जब liquid not be a boiling और वेपोराइज्ड स्टेट, मतलब तो देखिए ये क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन देखिए when is a liquid said to be not a boiling और वेपोराइज्ड स्टेट, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, सी आंसर हो जाएगा if the pressure on liquid is more than the its vapour pressure. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे bulk modulus is the ratio of, तो बल्क मॉडुलस क्या होता है भाई, तो यहाँ पे आंसर देखिए, आंसर क्या होगा, compressive stress to volumetric stress, ठीक है। तो बल्क मॉडुलस जो होता है वो कम, वो होता है K is equal to one upon beta होता है, पढ़ा होगा। और आपकी कंप्रेसिबिलिटी जो होती है वो बीटा is equal to होती है वन अपॉन के बल्क मॉडुलस। तो यहाँ पे जो है ना, क्या कहते हैं, के है वो होगा आपका माइनस के D P upon D V upon V, ठीक है, ये होता है। तो यहाँ पे जो कंप्रेसिव स्ट्रेस है वो हो गया और अपॉन वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस, ये सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बल्क मॉडुलस हो गया। अब यहाँ पे देखिए question, square root of the ratio of inertia force to elastic force is called. तो इनर्शिया फोर्स और इलास्टिक फोर्स का जो रेशियो होता है वो भाई क्या होता है, वो होता है आपका C, both A and B, मतलब मैक नंबर हो गया और कॉशी नंबर हो गया, ठीक है, C A U C H Y Cauchy number हो गया, ये आपका आंसर हो जाएगा सी आंसर। बहुत बार बता चुका हूँ ये क्वेश्चन। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
यहाँ पे देखो, यहाँ क्वेश्चन देखिए, which of the following is dimensionless equation, जिसकी डायमेंशन नहीं होती है वो क्या होंगे, Reynolds number, Euler Euler equation, Weber equation, all of. तो देखिए यहाँ पे जो डायमेंशनलेस नंबर हैं वो आपका हो जाएगा ऑल ऑफ एबव, ठीक है, ये सारे होते हैं, रेनॉल्ड्स नंबर भी होता है, यूलर नंबर भी होता है, वेबर नंबर भी होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the height, the height highest point of siphon is called as. तो हाईएस्ट पॉइंट ऑफ साइफन होता है वो क्या होता है भाई, क्या बोलते हैं उसको, साइफन को, हाईएस्ट पॉइंट को, उसको बोलते हैं भाई सबमिट, ठीक है, सबमिट होता है। इसको थोड़ा मैं बता दे रहा हूँ। देखिए साइफन जो होता है आपने पढ़ा होगा, इसमें क्या करते हैं, देखिए इसमें क्या करते हैं आपका, जैसे मान लो एक वैली है, पहाड़ी है, ठीक है, इस तरीके से, तो एक रिजर्वायर होता है, यहाँ से आपका पाइप का अरेंजमेंट करा जाता है, इसके ऊपर पाइप का अरेंजमेंट करा जाता है, ऐसे करके पाइप जाता है, ठीक है, जिसमें वाटर जाता है। मैं पाइप बना दे रहा हूँ पूरा ऐसे करके, जिसमें वाटर जाता है, ठीक है। तो क्या करते हैं, साइफन जो होता है वो एक a pipe which rise above its hydraulic grade line has negative pressure is known as siphon. मतलब एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करा जाता है। कभी देखा होगा, छोटी सी एक वैली बना दी आपको ऊपर से, इसके ऊपर से, ठीक है, इसके ऊपर से एक पाइप ऐसे करके ले गई, ठीक है, और यहाँ से हमने सक्शन किया, मतलब खींचा तो अपने आप यहाँ से पानी जो भी भरा हुआ है वो यहाँ से निकलने लगता है, नेगेटिव प्रेशर बनाते हैं, उसको हम साइफन बोलते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर वाली जो चोटी है ये वाली, इसको हम सबमिट बोलते हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन देखिए, friction factor for laminar flow is given by. तो फ्रिक्शन फैक्टर जो लैमिनार फ्लो के लिए वो होता है, होता है sixty four by Reynolds number. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रख लेना। फ्रिक्शन फैक्टर लैमिनार फ्लो के लिए होता है sixty four by R, important है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए यहाँ पे kinematic viscos kinematic eddy viscosity is the ratio of, तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी होती है वो आपको मैंने क्या बताया था, स्मॉल we equal to होती है म्यू अपॉन क्या बताया था, म्यू अपॉन रो, मतलब डायनेमिक विस्कोसिटी अपॉन डेंसिटी होता है। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, आ, ये हो गया विस्कोसिटी एंड डेंसिटी, डी देखिए विस्कोसिटी एंड मास डेंसिटी, ठीक है, तो डी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए its stream function satisfy the Laplace equation it possible case. तो स्ट्रीम फंक्शन जो होता है लैपलेस कंडीशन के लिए, इक्वेशन के लिए, वो पॉसिबल क्या होगा भाई? देखिए इसका आंसर भाई हो जाएगा सी आंसर हो जाएगा एंड इरोटेशनल, इरोटेशनल फ्लो के लिए होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए the below diagram is graph of change in shear stress with respect to volume velocity gradient in the in a fluid, what is the type of fluid. ठीक है, यहाँ पे देखो मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे देखिए एक आपको दे रखा है फिगर, फिगर देख सकते हैं आप। ठीक है, तो इसमें जो एक कर्व दे रखा है ये वाला, ठीक है, ये कर्व बता रहा है कि किससे रिलेटेड है, तो ये आंसर हो जाएगा इसका नॉन न्यूटनियन फ्लूइड के लिए। ठीक है, नॉन न्यूटनियन फ्लूइड के लिए होता है। यहाँ पे मैं और भी कर्व आपको बता दे रहा हूँ कौन कौन से होते हैं। ठीक है, थोड़ा सा देखिए, देखिए मैं डिप्लोमा लेवल पर बता दे रहा हूँ। एक स्ट्रेट लाइन जो होती है ना, ठीक है, मैं स्ट्रेट लाइन बना दूँ सही से, एक स्ट्रेट लाइन होगी वो आपकी होगी न्यूटनियन फ्लूइड के लिए, ये आपकी है नॉन न्यूटनियन फ्लूइड के लिए। ठीक है, दो लाइन होगी, ये जो लाइन है वो होगी आपकी आइडियल फ्लूइड के लिए। ठीक है, और ये जो लाइन है, ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है, ये होगी आपकी आइडियल सॉलिड के लिए। ठीक है, एक और लाइन निकलती है ऐसे करके, वो होती है आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड के लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे फ्लूइड होते हैं, तो आपकी जो बेसिक जो पूछा जाएगा वो वही दो लाइन ही पूछी जाती हैं। ये देखो एक कर्व लाइन जो ऐसे बना देगा वो आपको नॉन न्यूटन फ्लूइड के लिए होगा, और एक स्ट्रेट लाइन बना देगा वो न्यूटन फ्लूइड के लिए होगा, बस। तो चलिए बी आंसर हो जाएगा यहाँ पे नॉन न्यूटन फ्लूइड, क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे देखो what is the ideal fluid. Ideal fluid मैंने आपको बताया था। आइडियल फ्लूइड की कंडीशन क्या होती है भाई, fluid which has no viscosity, ठीक है, इनकम्प्रेसिबल होगा और हैज़ नो सरफेस टेंशन होगा, तो shear स्ट्रेस होती है वो भी ज़ीरो होती है। तो ये ऑल ऑफ एबव आंसर आ जाएंगे इसके, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखो, यहाँ देखिए Newton is Newton's law of viscosity state. तो न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी होता है वो होता है shear stress applied to the fluid is directly proportional to the velocity gradient. ठीक है, यही होता है tau is equal to mu D U upon D Y. ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, what is the correct formula for loss of exit of pipe. तो एग्जिट ऑफ पाइप के लिए लॉस, लॉस का जो फार्मूला होता है वो भाई क्या होगा इसमें से, वो होगा आपका V square upon T G. ठीक है, ये हो जाएगा। और डार्सी फार्मूला क्या होता है भाई, वो होता है four F L, four F L V square upon two G D. Clear. चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे minor losses occur due to, तो माइनर लॉस कौन से होते हैं भाई, वो वहाँ पे देखिए minor losses occur due to, minor loss देखिए sudden enlargement in pipe, sudden contraction in pipe and bend in pipe, ये सब होते हैं आपके माइनर लॉस होते हैं। तो जो सडन एनलार्जमेंट है वो किस तरीके से होगा, मान लो ऐसे करके बना हुआ है, एकदम से ऐसे करके एनलार्जमेंट हो गया, ठीक है, एकदम से। अब ये कंस्ट्रक्शन मतलब, कंस्ट्रक्शन मतलब छोटा पाइप, एकदम से ये ऐसे करके बना रहे हैं, ऐसे करके एकदम से, हाँ, एक मिनट रुकना, चौड़ा है एकदम से छोटा हो गया, ठीक है, तो ये दूसरी वाली कंडीशन को फॉलो करेगा। और बैंड इन पाइप मतलब ऐसे करके पाइप आपका जा रहा है ऐसे करके, और आपका ऐसे करके फिर बैंड हो गया। तो यहाँ बहुत सारे फ्रिक्शन लगते हैं, तो इनके अलग अलग फॉर्मूले होते हैं, आपने सबने पढ़े होंगे, ठीक है। तो इसका जो ये हो गए आपके सारे माइनर लॉसेस की कंडीशन में आते हैं, क्लियर, माइनस माइनर लॉस की कंडीशन में आते हैं ये। तो हम नेक्स्ट देखते हैं, देखिए क्वेश्चन देखिए, what is the Darcy Weisbach formula for heat loss due to friction. तो डार्सी फार्मूला जो होता है वो क्या होता है भाई, डार्सी कोएफिशिएंट एफ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे डार्सी फार्मूला बताइए कौन सा होगा भाई, तो मैंने आपको बताया था डार्सी फार्मूला क्या होता है, H F is equal to four F L V square upon two G D. तो आंसर देखिए सी इसमें से होगा four F L V square upon two G D, clear. तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन देखिए, the head loss through fluid, the head loss through fluid flowing pipe due to friction is. तो यहाँ पे हेड लॉस आपको बताना है ड्यू टू फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन के कारण जो होते हैं वो आपके मेजर लॉस होते हैं, ठीक है, मेजर लॉस होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, coefficient of friction for laminar flow is given as. तो देखिए लैमिनार फ्लो के लिए जो होती है वो कंडीशन होती है आपकी सिक्सटी फोर बाई आर ई, ठीक है। मैंने आपको एक और क्वेश्चन बताया था उसमें sixty four by Reynolds number, ठीक है, ये कंडीशन तो थी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वो क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों अलग अलग हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझिए इसके। Below diagram shown a velocity, velocity distribution of a fluid flow through a pipe, flow is laminar, what is the ratio of maximum velocity to average velocity. तो देखिए मैंने आपको बहुत बार इसको बताया है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने आपको बहुत बार बताया है, यहाँ समझिए थोड़ा सा, ये आपका पाइप है, ठीक है, ये आपका पाइप है, इसमें देखिए इस तरीके से अगर डिस्ट्रीब्यूशन है, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, तो कौन सा होगा भाई, ये शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं थोड़ा सा, शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन है। और एक डिस्ट्रीब्यूशन आपका ऐसा बनता है इस तरीके से, अगर इस तरीके से हो, ठीक है, इस तरीके से, वो आपका क्या होगा, वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है, ये आपका वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है। तो ये फिगर में आपको पहचानना आना चाहिए, ये आपका जो दे रखा है वो वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है। अब इसमें क्या पूछ रहा है, वो वेलोसिटी ऑफ एवरेज वेलोसिटी पूछ रहा है, एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, तो देखो वी एवरेज, ए वी जी लिख दे रहा हूँ मैं, V average equal to U max upon two, बहुत बार पढ़ा होगा ये, ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, ठीक है, वो पूछ रहा है the ratio of maximum velocity to average velocity. अब यहाँ पे रेशियो पूछा है, हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा है, average velocity is equal to maximum, maximum velocity upon two होता है, लेकिन वो, वो पूछ रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में पूछ रहा है भाई, वो पूछ रहा है कि रेशियो पूछ रहा है maximum velocity and average velocity, तो हमने फॉर्मूले से निकालेंगे, देखो थोड़ा देख लो, V average V A V G, V average equal to U max upon two, तो मैक्सिमम वेलोसिटी, अब ये दो तो इधर पहुंच जाएगा, तो ये हो जाएगा U max maximum velocity upon V average velocity, ठीक है, तो दो आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है, तो बी आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो फॉर्मूले वो पूछ रहा है, वो यही पूछ रहा है maximum velocity upon average velocity पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखिए, the flow fluid will be laminar when, laminar कब होगा भाई, ठीक है, तो लैमिनार जब होगा जब रेनॉल्ड्स नंबर आपका लेस देन 2000, तो 2000 से कम होगा, और density of the fluid is low, और फ्लूइड की जो डेंसिटी है वो कम होगी, तो बोथ ए बी हो जाएगा, तो आंसर आपको सी आ जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्लियर हो गया होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे थोड़ा समझिए, यहाँ देखिए, यहाँ देखो, property of fluid by which it is on molecular by attract is called, ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, एक मिनट रुकना, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, property of a fluid which its own molecule attracted is called. तो ऑन मॉलिक्यूल अट्रैक्ट करेंगे वो आपको बोलेंगे कोइजन, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं एग्जांपल देके समझा दे रहा हूँ, थोड़ा सा समझ लीजिए बस एक मिनट। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कंटेनर है आपका, ठीक है, इसमें आपका कोई लिक्विड भरा हुआ है और मान लो कंटेनर है वो स्टील का है, ठीक है, तो, तो उसके भी कुछ मॉलिक्यूल होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता बना दे रहा हूँ, कलर चेंज कर ले रहा हूँ थोड़ा। यहाँ पे देखिए इसका एक मॉलिक्यूल, दो और तीन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे समझिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। यहाँ देखो जो फर्स्ट मॉलिक्यूल है वो आपका स्टील का है और टू थ्री है वो सेम मॉलिक्यूल है। तो देखिए टू और जो थ्री वो मॉलिक्यूल है वो सेम है, ठीक है। तो वही कह रहा है properties of fluid which is own molecule, own molecule मतलब खुद के मॉलिक्यूल हो, सेम मॉलिक्यूल हो, उसको, उसको हम उसमें होता है आपका कोइजन होता है। तो आपको बता दे रहा हूँ कि force of attraction between same type of molecule जैसे टू और थ्री वो आपका कोइजन होगा। और देखिए एडेसिव फोर्स कहाँ पे होगा, force of attraction between different type molecule जैसे वन और टू, वन और टू मतलब अलग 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 होगा कि नहीं, वन अलग है, अलग मॉलिक्यूल बना है स्टील का और टू वाटर का मॉलिक्यूल है, तो दोनों में अट्रैक्शन होगा, तो ये आपका हो जाएगा एडेसिव फोर्स, ठीक है, एडेसिव फोर्स बोलेंगे इसको। तो यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। चलिए तो यहाँ पे सेम टाइप मॉलिक्यूल क्या होगा, कोहेसिव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, ये भी कुछ इंपॉर्टेंट, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए जल्दी जल्दी क्वेश्चन देखते हैं, बहुत देर हो जाएगी फिर। Viscosity of water is comparison it mercury is, तो विस्कोसिटी ऑफ वाटर होता है वो इस कंपैरिजन मरकरी कंपैरिजन में क्या होता है, हायर होती है विस्कोसिटी, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन देखिए, अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। Discharge of the flow, discharge of the centrifugal pump is proportional to, तो डिस्चार्ज ऑफ सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है वो आपका क्या होता है भाई, ये होता है आपका, देखिए बी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। डी स्क्वायर होता है मतलब डायमीटर स्क्वायर, ठीक है, इम्पेलर डायमीटर होता है उसके स्क्वायर में होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप का जो डिस्चार्ज होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in centrifugal pump the liquid enter the pump, तो सेंट्रीफ्यूगल पंप में जो लिक्विड एंटर द पंप होता है वो आपका होता है भाई एट द सेंटर, ठीक है, या आई बोलते हैं, ठीक है, याद होगा आपको, पढ़ा होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, for small discharge and high pressure following pump is preferred, मतलब डिस्चार्ज कम होगा और हाई प्रेशर होगा तो कौन सा लेंगे, रेसिप्रोकेटिंग पंप लेंगे, ठीक है।
हाई डिस हाई प्रेशर होता है। तो रेसिप्रोकेटिंग पंप कौन से होते हैं भाई, जिसमें आपका पिस्टन पंप होता है, ठीक है, पिस्टन अरेंजमेंट पंप होगा, पिस्टन अरेंजमेंट पंप होगा, वो रेसिप्रोकेटिंग पंप होंगे। और सेंट्रीफ्यूगल पंप आपका ये मोटर, मोटर में अपने घरों की मोटर होती है उसमें फिट होते हैं। तो चलिए ये जो, जो स्मॉल डिस्चार्ज होता है और हाई प्रेशर होता है, मतलब स्मॉल डिस्चार्ज मतलब उसके कम क्वांटिटी निकलेगी, तो ये होते हैं आपके रेसिप्रोकेटिंग पंप होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखती है, देखिए यहाँ पे in centrifugal pump maximum efficiency is obtained when the plate are. तो देखिए हम सेंट्रीफ्यूगल पंप में ब्लेड कैसे लगाएंगे, बेंट बैकवर्ड, ठीक है, बेंट बैकवर्ड ब्लेड लगाएंगे, ठीक है, सी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सब हैं। यहाँ देखिए hydraulic intensifier is a device use for, तो हाइड्रोलिक इंटेंसीफायर जो होता है वो कैसी डिवाइस होती है भाई, वो होती है आपकी, ये होता है increase pressure intensity of the fluid, ठीक है, बी हो जाएगा इसका आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ देखिए हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो एच जी एल होती है रिप्रेजेंट the sum of, तो एच जी एल जो लाइन होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन बोलते हैं, उसका आंसर जो हो जाएगा भाई वो आपका होगा, देखो डी आंसर, इसमें डी आंसर देखो यही है, ये ऑप्शन में गलत लिख गया, डी आंसर है प्रेशर हेड, काइनेटिक हेड और डेटम हेड, ठीक है, ये आपकी होती है एच जी एल लाइन होती है, हाइड्रोलिक लाइन बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए pressure head, kinetic head and datum head, आपने एक बर्नौली इक्वेशन पढ़ी होगी, ठीक है, Z plus P upon rho g plus V square upon two g. तो यहाँ पे जो प्रेशर हेड होता है वो पी अपॉन रो जी होता है, और डेटम हेड होता है वो जेड होता है, और काइनेटिक हेड होता है V square upon two g होता है, यही तो होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। Total energy of the T L represent the sum of, तो टोटल एनर्जी लाइन जो होती है वो क्या होती है भाई, प्रेशर हेड होता है, काइनेटिक हेड होता है और डेटम हेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं अभी क्लियर कर दे रहा हूँ, रुक जाइए एक मिनट। देखिए ये मैंने अभी एक आपको क्वेश्चन कराया था, hydraulic, hydraulic gradient line H G L represent the sum of, तो ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर होगा भाई वो आपका सी हो जाएगा, pressure head and datum head होता है, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर है। और ये आपका जो सी आंसर होगा, ठीक है, इसमें आंसर सी होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे। और जो टी एल होता है वो टी एल रिप्रेजेंट करता है, टोटल एनर्जी लाइन होता है वो होता है pressure head, kinetic head and datum head होता है, तो इसका आंसर डी होगा। तो जो आपका एच जी एल और टी एल में अंतर देखिए, मैं आपको बता दे रहा हूँ फिर से।
दो लाइन पूछी जाती है आपकी, देखो एच जी एल पूछी जाती है, हाइड्रोलिक ग्रेड लाइन होती है टी ई एल। तो टी ई एल तो आपको क्लियर कर दिया, प्रेशर हेड, काइनेटिक हेड और डेटम हेड होता है। और एच जी एल में क्या होते हैं पता है, पी अपॉन रो जी होता है प्रेशर हेड और प्लस डेटम हेड होता है, डेटम मतलब जेड बोलते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, cavitation take place in case of, तो कैविटेशन आपको बताना है क्या होगा भाई। कैविटेशन क्या होता है, कैविटेशन कहाँ का होता है, देखिए ये बोला है both Francis turbine and reciprocating. देखो रेसिप्रोकेटिंग पाइप पंप जो होता है उसमें सक्शन साइड में होता है और फ्रांसिस जो टर्बाइन है उसमें आउट साइड होता है, ठीक है। कैविटेशन, कैविटेशन क्या होता है, कैविटेशन में क्या होता है, पाइप जो होता है ना उसमें बहुत तेज़ सक्शन, सक्शन करता है पाइप को, ठीक है। लो प्रेशर होता है, यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होता है, तो यहाँ पे बबल्स फॉर्मेशन बन जाती हैं। वो बबल्स फॉर्मेशन क्या होती है, वो पाइप को ख़राब कर देती है। यहाँ पे टकराते हैं बबल्स, फिर फूटते हैं, तो यहाँ पे मतलब छरड़ हो जाता है, मतलब ये पाइप है ना वो ख़राब हो जाता है ऐसे करके। तो वो यही होती है कैविटेशन की, ठीक है, घटना होती है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे क्लियर हुआ। तो ये होती है आपकी फ्रांसिस टर्बाइन और रेसिप्रोकेटिंग पंप दोनों में होती है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है, power required to drive a centrifugal pump is proportional to. तो पावर रिक्वायर्ड जो होती है सेंट्रीफ्यूगल पंप में वो आपकी होती है एन क्यू, ठीक है, एन क्यू। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा रुकना एक मिनट। देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं, मैं अभी क्लियर कर दे रहा हूँ। पावर रिक्वायर्ड जो होती है वो आपके एन क्यू तो आपको बता दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लियर आपको कर दूँ, यहाँ पे जो क्यू डिस्चार्ज होता है वो होता है आपका प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल का चिन्ह बना दे रहा हूँ, वो होता है डी क्यू और एन के, ठीक है। और पावर जो होती है, पंप के केस की बात कर रहा हूँ, पावर होती है डी फाइव और एन क्यू के, ठीक है, एन स्पीड है। और एच जो होती है हेड, वो होता है आपका एन स्क्वायर और डी स्क्वायर के। ये इम्पोर्टेंट है डेटा, इसको लिख लेना कॉपी में, ठीक है। ये क्वेश्चन आ जाता है कि जो क्यू होता है डिस्चार्ज होता है किस किस के प्रोपोर्शनल होता है, तो ये डी क्यू एन के होता है, अलग अलग पूछा जाएगा। पावर होती है वो डी की power five diameter of impeller N speed है, ठीक है। तो डी फाइव और एन क्यू, एन क्यू के होता है। और एच जो होता है हेड होता है वो आपका एन स्क्वायर और डी स्क्वायर के होता है प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो प्रोपोर्शनल वाले चिन्ह है ये, तो यहाँ पे ये याद रखना। चलिए क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे वही मैंने पूछा कि पावर रिक्वायर्ड होगा वो आपका एन क्यू और किसके होगा, वही अभी बताया था मैंने डी फाइव के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पे देखिए in combined turbine runner the number of the blade is generally order of, तो नंबर ऑफ ब्लेड होते हैं कंप्लाइंट टर्बाइन वो आपके चार से आठ के बीच में होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। यहाँ पे देखिए draft tube is use to, देखो मैंने सब कुछ क्वेश्चन करा दिए हैं आपको, आप मेरे क्वेश्चन देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे करा दिए हैं। देखिए इसकी PDF भी आपको मिल जाएगी, ठीक है, PDF में आपको मिल जाएगी इसकी। आपको देखना है क्या, Telegram GROUP को ज्वाइन करना है, जिसकी जो आपको लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आपको ज्वाइन कर लेना वहाँ से, ठीक है। इसकी PDF आपको प्रॉपर मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ पे देखिए ड्राफ्ट ट्यूब जो होती है वो आपका रिएक्शन टर्बाइन में होती है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए specific speed of turbine depends upon, specific speed होती है वो टर्बाइन किस पे डिपेंड करती है भाई, वो आंसर आपको बताना है, स्पीड, पावर एंड हाइट पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक फार्मूला बनता है, मैं आपको बता दूँ स्पेसिफिक स्पीड ऑफ टर्बाइन के लिए। देखिए टर्बाइन के लिए जो फार्मूला बनता है वो एन एस स्पेसिफिक स्पीड होता है N root P upon H की पावर फाइव बाई फोर, ठीक है, यही तो होता है। तो यहाँ पे ये टर्बाइन के केस में हो गया, ठीक है। तो किस किस पे डिपेंड होगी, स्पीड हो गई भाई, स्पीड एन होती, पावर पी ये हो गया, और हाइट हो गई हाइट, ठीक है। और यहाँ पे एक के एक फार्मूला और बन जाता है, वो आपको पता होगा शायद, जो सेंट्रीफ्यूगल पंप के केस में बनता है, तो स्पेसिफिक वो एन एस होता है N root Q upon H की पावर थ्री बाई फोर, ठीक है। तो यहाँ पे एन स्पीड है, क्यू आपका डिस्चार्ज है, और एच आपका मैनोमेट्रिक हाइट होती है, ठीक है। यहाँ पे थ्री बाई फोर में होता है, फाइव बाई फोर मतलब समझ लेना कि वो इस टर्बाइन के केस में है और थ्री बाई फोर है आपका वो पंप के केस में है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखिए पेल्टन व्हील इज, तो पेल्टन व्हील जो होता है उसका क्या होता है, axial flow and impulse turbine होती है, ठीक है। बता चुका हूँ बहुत बार, क्वेश्चन देखना आपको। यहाँ पे स्पीड टेस्ट एक आपके तरीके की स्पीड है, स्पीड से क्वेश्चन कर रहे हो आप, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे देखिए Francis turbine is the best suited for, Francis turbine जो होती है वो किसके लिए होती है भाई, यहाँ देखो वो ये answer medium head and application from twenty four to एक वन ट्वेंटी मीटर, मतलब चौबीस मीटर से लेके एक सौ अस्सी मीटर की हेड के लिए होती है, ठीक है, फ्रांसिस टर्बाइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not a rotary pump, तो रोटरी पंप इसमें से कौन सा नहीं है, एक्सियल पंप नहीं है। बाद में गियर वैन और स्क्रू ये सब रोटरी पंप में आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following pump is use to pumping viscous fluid, तो विस्कस फ्लूइड के लिए आपका वही क्या हो जाएगा, स्क्रू पंप यूज़ करे जाते हैं विस्कस फ्लूइड के लिए, ठीक है। तो सेंट्रीफ्यूगल पंप जो होते हैं वो नॉर्मल फ्लूइड के लिए यूज़, जैसे आपका पेट्रोल डीजल और मिट्टी का तेल होता है वो सेंट्रीफ्यूगल पंप से आपको ट्रांसफ़र किए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ देखिए for small discharge and high head which pump is preferred. तो स्मॉल डिस्चार्ज होना चाहिए और हाई हेड होना चाहिए, तो सेंट्रीफ्यूगल पंप होगा, आपको क्लियर कर दिया मैंने पहले से ही। और सॉरी, हाँ, इसमें क्या है, देखिए स्मॉल डिस्चार्ज हो रहा है इसके अंदर, ठीक है, कम डिस्चार्ज हो रहा है और हाई हेड है, तो इसका मतलब ये होगा ये आपका रेसिप्रोकेटिंग पंप है, ठीक है, वही पिस्टन सिलेंडर वाला मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको, तो रेसिप्रोकेटिंग पंप हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ देखो property of a fluid which by the own molecular attract is called. तो मैंने आपको इसका कुछ क्वेश्चन देखिए, कुछ क्वेश्चन अगर रिपीट हो गए हैं तो उसके लिए सॉरी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे मैंने आपको जितना हो सके उतना मैंने क्वेश्चन आपको लेकर आया हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना है आपको। यहाँ पे देखिए प्रॉपर्टी ऑफ ए फ्लूइड मतलब जिसके मॉलिक्यूलर अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है, सेम मॉलिक्यूल, इसमें क्या दे रहा है property of fluid which its own molecule, तो सेम मॉलिक्यूलर वही हो गए तो कोइजन होगा, क्लियर। वो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूलर होंगे तो वहाँ पे एडिशन होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए ये वाला, फ्लूइड is substance that, तो फ्लूइड क्या होता है, सब्सटेंस क्या होता है भाई, can not remain rest under action any shear force, ठीक है, वो किसी भी शेयर फोर्स के एक्शन में रेस्ट की कंडीशन में नहीं रह सकता, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखो, an ideal fluid any fluid must fully file following. तो आइडियल फ्लूइड की कंडीशन में क्या होता है भाई, कंटिन्यूटी इक्वेशन आपका यहाँ पे फ्लो करती है। तो कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होती है आपका, rho one V one is equal to rho two V two, ये होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लिक्विड, लिक्विड्स जो हैं वो आपका नन ऑफ एबव, ठीक है। इसका आंसर यहाँ पे इसमें जो दे दिया जाएगा can not be compress occupy different volume, ठीक है, तो ये आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, डेंसिटी ऑफ वाटर, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डेंसिटी ऑफ वाटर मैक्सिमम क्या होता है, फोर डिग्री सेल्सियस पे होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, bulk modulus elastic with increase in pressure. तो बल्क मॉडुलस क्या होता है, अगर प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो बल्क मॉडुलस भी इंक्रीज होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन देखिए, mercury does not wet glass, this due to property of liquid known as, इसको क्या बोलते हैं भाई, सरफेस टेंशन बोलते हैं, ठीक है। तो सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या होता है, sigma is equal to F upon L होता है, ठीक है, फोर्स बाई लेंथ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन, यहाँ पे properties of fluid which molecular different kind of fluid attract each other is called. तो यहाँ पे देखिए सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल नहीं है, यहाँ पे आपका डिफरेंट टाइप ऑफ मॉलिक्यूल है, तो यहाँ पे एडिशन होगा, ठीक है, मैंने आपको अभी पहले बताया था। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे specific weight of water SI unit equal to, तो स्पेसिफिक वाटर ऑफ ऐसा यूनिट में क्या होगा भाई, आपका nine point eight one into one one zero three newton per metre cube होता है, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए यहाँ पे the pressure at a point fluid will not be same in all direction when the fluid is. देखिए तो इसका क्या आंसर हो जाएगा भाई, विस्कोस एंड मूविंग, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि pressure at a point fluid fluid not be same in all direction when fluid is, तो फ्लूइड होगा भाई विस्कस और मूविंग होगा, और यहाँ पे अगर प्रेशर सेम डायरेक्शन में होता है वहाँ पे पास्कल लॉ लग जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे fluid is equilibrium can sustain, ठीक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है ये क्वेश्चन, तो इसका सी हो जाएगा सी एस स्ट्रेस, ठीक है। सी एस के सी एस स्ट्रेस की कंडीशन में भी वह फ्लूइड आपको वहाँ पे फ्लो करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखिए viscosity of water is comparison to mercury is, तो वही विस्कोसिटी ऑफ वाटर, वाटर की विस्कोसिटी कैसी होगी और, और मरकरी की विस्कोसिटी, तो ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। वाटर की विस्कोसिटी होगी वो आपकी हायर होगी, ठीक है, विस्कोसिटी हायर होगी। देखिए इस क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो समझिए थोड़ा सा, viscosity of water comparison to mercury, तो मरकरी के कंपैरिजन में पूछा है, तो मरकरी जो होगी वो हायर विस्कोसिटी होगी और वाटर की विस्कोसिटी कम होगी, ठीक है, याद रखना। यहाँ पे थोड़ा समझ लेना, यहाँ पे देखो एच जी है, मरकरी है, यहाँ पे वाटर है, एच टू ओ में लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो हाई जो विस्कोसिटी एच जी की है वो ज़्यादा होगी और इसकी कम होगी, ठीक है, वाटर की। तो चलिए, क्योंकि एच जी होता है वो थोड़ा सा गाढ़ा होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। देखिए हंड्रेड क्वेश्चन पूरे होंगे, इसमें क्वेश्चन है ना वो डिफरेंट डिफरेंट हो गए हैं, इधर उधर हो गए हैं क्वेश्चन, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए the bulk modulus elastic with increase in pressure, ठीक है, तो यहाँ पे ए हो जाएगा, इंक्रीज प्रेशर होगा। कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गए, कोई दिक्कत नहीं, ये वही क्वेश्चन है। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी होती है वो डिपेंड्स क्या होती है भाई, वो किस पे डिपेंड होगी, डेंसिटी पे, ठीक है। क्या होता है, म्यू अपॉन रो होता है, तो डेंसिटी, डायनेमिक विस्कोसिटी और डेंसिटी दोनों पे होती है, ठीक है। तो डेंसिटी आंसर इसका हो जाएगा ई। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
देखिए the fluid force considered in a Navier Stokes equation. तो नेवियर स्टोक्स इक्वेशन जो होती है आपका, उसमें क्या क्या फ्लूइड होते हैं भाई, उसमें देखिए नेवियर स्टोक्स में आपका ग्रेविटी फोर्स होता है, gravity force, pressure force and viscous force होते हैं, ठीक है। सरफेस टेंशन फोर्स नहीं होता है, तो नेवियर स्टोक्स इक्वेशन भी ये होता है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन। देखो for pipe laminar flow occur when Reynolds number, तो लैमिनार फ्लो के लिए भाई क्या होगा, लेस देन टू थाउजेंड, ठीक है। रेनॉल्ड्स नंबर जो होता है वो लेस देन टू थाउजेंड से होता है और फोर थाउजेंड से एबव हो जाता है तो वो क्या हो जाता है, टर्बुलेंट फ्लो हो जाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइक कर देना वीडियो को। यहाँ देखिए the fluid force considered in Navier Stokes equation, तो नेवियर स्टोक्स हमें पढ़ चुके हैं अभी, कोई दिक्कत नहीं, दोबारा हो गया क्वेश्चन। देखिए hydrometer is use to determine, hydrometer क्या है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ लिक्विड, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी को मेजरमेंट करता है हाइड्रोमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ देखिए for hypersonic flow Mach number is, तो हाइपरसोनिक फ्लो के लिए मैक नंबर जो होता है वो ग्रेटर देन फोर होता है। यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हैं कि मैक नंबर जो होता है ना, मैक नंबर अगर एक से कम है, ठीक है, तो यहाँ पे सबसोनिक फ्लो होता है, सब सोनिक, सबसोनिक हो गया। मैक नंबर अगर एक के बराबर है तो यहाँ पे सोनिक फ्लो होगा, और मैक नंबर एक से लेके और छः के बीच में होगा तो यहाँ पे सुपरसोनिक होगा, सुपर सोनिक। और मैक नंबर अगर छः से ज़्यादा है, ठीक है, तो यहाँ पे हाइपरसोनिक होगा, हाइपरसोनिक, हाइपरसोनिक फ्लो होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कुछ बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आजकल, तो इनको तैयार कर लेना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या है। देखिए कैविटेशन is caused by, तो कैविटेशन जो होती है वो भाई वो होती है लो प्रेशर के कारण, ठीक है, याद रखना लो प्रेशर, हाई प्रेशर के कारण नहीं होती है, लो प्रेशर सक्शन होता है, ठीक है। ये आपका जैसे मान लो मैं एक फिगर बना दे रहा हूँ थोड़ा सा, ये यहाँ पे पाइप है आपका, ठीक है, तो यहाँ पे वाटर है, ठीक है, तो यहाँ पे लो प्रेशर सक्शन होगा, ठीक है, लो प्रेशर सक्शन होगा, यहाँ आपका डिलीवरी पाइप है, ठीक है, तो लो प्रेशर सक्शन होगा यहाँ पे, ठीक है, हाई प्रेशर नहीं होगा। तो लो प्रेशर सक्शन के कारण यहाँ पे बबल्स स्टार्ट हो जाते हैं, बबल्स जो स्टार्ट होते हैं वही वो पाइप को ख़राब कर देते हैं, ठीक है, फूटते हैं वो पाइप को ख़राब कर देते हैं, वही कैविटेशन उसको ही बोलते हैं, ठीक है। तो लो प्रेशर होता है, याद रखना, ठीक है, हाई प्रेशर नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, फॉर पाइप टर्बुलेंट फ्लो की कंडीशन में, तो टर्बुलेंट फ्लो की कंडीशन में भाई क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा मोर देन फोर थाउजेंड, ठीक है। टर्बुलेंट की कंडीशन में जो रेनॉल्ड्स नंबर होता है मोर देन फोर थाउजेंड हो जाता है, और रो वी डी अपॉन में होता है रो दे रहा हूँ आपको।
यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, for pipe turbulent flow, for pipe turbulent flow occurs when Reynolds number, तो टर्बुलेंट फ्लो के लिए जो होता है वो भाई होगा आपका मोर देन फोर थाउजेंड, और आपका जो रेनॉल्ड्स नंबर होता है, Reynolds number rho V D upon mu, या आपका ये होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question, uniform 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 flow occur when, तो यूनिफॉर्म फ्लो होता है वो क्या होता है भाई, size of depends cross section particular length remains constant, तो इसका सी हो जाएगा आंसर, यूनिफॉर्म फ्लो होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, during the during the opening valve is pipeline the flow is, जैसे मान लो एक कोई पाइप है, पाइप में एक आपका वो लगा है, वाल्व लगा है, इस वाल्व को एकदम से खोलोगे, ठीक है, वाल्व को एकदम खोलोगे तो कैसे निकलेगा वाटर, इस तरीके से निकलेगा, ठीक है, इस तरह, तो अनस्टडी फ्लो होगा, ठीक है, क्या होगा भाई, बी आंसर हो जाएगा, अनस्टडी फ्लो होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an ideal flow any fluid must follow, ideal fluid के लिए जो फ्लूइड फॉलो करेंगे उसको कंटिन्यूड इक्वेशन करेंगे, ठीक है, कंटिन्यूड इक्वेशन हो जाएगा rho one V one equal to rho two V two, ठीक है, ये कंडीशन होती है। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे यहाँ पे देखिए flow water in pipe three metre diameter can be measure by, तो थ्री मीटर डायमीटर के लिए जो भी यूज़ करते हैं पिटॉट ट्यूब करते हैं, और पिटॉट ट्यूब जो होती है वेलोसिटी मेजरमेंट करने के लिए होती है, ठीक है, वेलोसिटी वेलोसिटी मेजरमेंट करने के लिए होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, रोटामीटर, रोटामीटर जो डिवाइस होती है वो किसके लिए होती है भाई, फ्लो मेजरमेंट के लिए, ठीक है, फ्लो या डिस्चार्ज, फ्लो या डिस्चार्ज मेजरमेंट करने के लिए होती है रोटामीटर डिवाइस, ठीक है। और देखो यहाँ पे हॉट वायर एनोमीटर जो होता है वो हॉट वायर एनोमीटर होता है गैस वेलोसिटी मेजरमेंट करने के लिए होती है, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे डिफरेंशियल जो मैनोमीटर होता है, डिफरेंशियल मैनोमीटर होता है वो आपका different pipe pressure between two point, ठीक है, दो पाइप में, ठीक है, difference of pressure, pressure difference measurement करने के लिए होता है बिटवीन टू पॉइंट, ठीक है, डिफरेंशियल मैनोमीटर। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे देखिए रेशियो ऑफ, मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बता दे रहा हूँ आपको, अभी थोड़ा सा रुक जाइए। देखिए यहीं पे मैं आपको थोड़ा सा बता दे रहा हूँ, यहाँ पे देखो हाइड्रोमीटर होता है एक, तो हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर होता है वो डेंसिटी मेजरमेंट करने के लिए होता है डेंसिटी, और एक होता है हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर होता है वो आपका ह्यूमिडिटी मेजरमेंट करने के लिए होता है, ठीक है, ह्यूमिडिटी हो गया। ऑरिफिस मीटर हो गया, ऑरिफिस मीटर हो गया तो है डिस्चार्ज मेजरमेंट करने के लिए, ठीक है, ऑरिफिस मीटर डिस्चार्ज मेजरमेंट करने के लिए होगा। रोटामीटर आपको बताया था, रोटामीटर ये सबसे ज़्यादा होता है, वो भी डिस्चार्ज या फ्लो मेजरमेंट करने के लिए होता है रोटामीटर। पिटॉट ट्यूब होती है, पिटॉट ट्यूब वो आपकी वेलोसिटी मेजरमेंट करने के लिए होती है, क्लियर। और आपको बता दूं क्या होते हैं करंट मीटर, ठीक है, करंट मीटर अभी बताया था आपको, वो आपकी वेलोसिटी ऑफ पाइप, ठीक है, ओपन चैनल के लिए होता है, करंट मीटर होता है।
ठीक है। बैंड मीटर, डिस्चार्ज मीटर और हॉट वायर एनोमीटर अभी आपको मैंने बताया था, हॉट वायर एनोमीटर वो आपकी क्या होती है, वो आपकी वेलोसिटी ऑफ एयर गैस के लिए, और वेंचुरीमीटर होता है वो आपका डिस्चार्ज ऑफ लिक्विड, ठीक है, एनी डायरेक्शन में उसको कर सकते हैं मेजरमेंट। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, ratio of inertia force to elastic force. तो इनर्शिया फोर्स इलास्टिक फोर्स भाई क्या होता है, मैंने एक ट्रिक बताई थी आपको, R V F G W S E P M E, ठीक है। इनर्शिया फोर्स तो सब में होता ही ऊपर, तो इलास्टिक फोर्स किस में होगा भाई, इलास्टिक फोर्स किसमें होगा, इनर्शिया फोर्स इलास्टिक फोर्स ये होगा मैक नंबर होगा, ठीक है। तो देखो एम ई का मतलब क्या है, एम मतलब मैक नंबर, ई मतलब इलास्टिक फोर्स, और इनर्शिया फोर्स तो सब में होता ही है ऊपर, ठीक है। तो मैंने क्या करा, मैक नंबर नीचे इलास्टिक फोर्स, तो इनर्शिया फोर्स इलास्टिक होता है मैक नंबर, ठीक है, क्लियर। तो ये मैक नंबर कहाँ है भाई, इसमें ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, inertia force upon surface tension force, तो R V F G W S E P W S, ठीक है, डब्ल्यू एस, तो वेबर नंबर होगा, क्योंकि inertia force upon surface tension force जो होता है वो वेबर नंबर होता है, ठीक है। तो वेबर्स नंबर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए next, a body floats stable equilibrium. तो स्टेबल इक्विलिब्रियम में क्या होगा भाई, when the metacentric height C G, ठीक है, सी जी से ऊपर होगी तो यहाँ पे स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूँ, एक ही बार में क्लियर कर दूंगा, डोंट वरी, ठीक है, आराम से देखना। देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो समझ लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। जी अगर एम और बी से, देखिए एम एम आपको लेते हैं फ्लोटिंग बॉडी की कंडीशन में और बी लेते हैं आपको सबमर्ज बॉडी कंडीशन में। तो यहाँ पे देखिए जी अगर आपका नीचे है एम और बी से तो यहाँ पे स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा, स्टेबल, याद रखना। जी अगर एम और बी से नीचे है तो स्टेबल इक्विलिब्रियम, एम मतलब आपका फ्लोटिंग बॉडी की कंडीशन में लेते हैं और बी आपका लेते हैं सबमर्ज बॉडी की कंडीशन में, याद रखना। जी अगर ये जी नीचे नीचे है और जी ऊपर है, जी ऊपर है एम और बी से तो आपका अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है, ठीक है। और जी अगर बराबर है एम और बी से तो न्यूट्रल कंडीशन है, ये याद रख लो, बस सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं। भाई ये याद रखना, एम आपका फ्लोटिंग बॉडी कंडीशन में लेते हैं क्योंकि एम आपका मैटर सेंटर होता है और बी आपका सेंटर ऑफ बायोन्सी होता है। तो ये बायोन्सी जब लेते हैं आपका कंडीशन में, जब आपकी बॉडी डूबी होती है, क्लियर। चलिए सबमर्ज बोलते हैं और फ्लोटिंग। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो क्या बोला है, body floating, floating stable equilibrium. तो स्टेबल इक्विलिब्रियम में क्या होगा, when metacentric above M और जी, एबव होता है ना फ्लोटिंग कंडीशन में। स्टेबल इक्विलिब्रियम कब होगा, जब स्टेबल इक्विलिब्रियम मैंने अभी आपको बताया था कि जी जो होता है वो एम और बी से नीचे होता है, ठीक है। तो ये तो वही बोल रहा है ना, when metacentric height is, कहाँ गया, ये हो गया B, when the metacentric height is above सी जी, ठीक है, मेटासेंट्रिक हाइट और सी जी होती है। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ देखिए metacentric height is the distance between the metacentric end. तो मेटासेंट्रिक हाइट मैंने आपको बताया था वो क्या क्या होती है, मेटासेंट्रिक एंड क्या होती है भाई, सेंटर ऑफ बायोन्सी, ठीक है, डी हो जाएगा आंसर इसका। देखिए इसका आंसर भाई होगा मेटासेंट्रिक हाइट जो होती है वो आपकी होती है भाई metacentric and centre of gravity होती है, ठीक है। तो मेटासेंट्रिक एम और centre of gravity C G, इनकी दूरी होती है एच, ठीक है, तो ये होगी आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ देखिए which are the following instrument is said to be measure flow application Bernoulli theorem. तो बर्नौली थ्योरम के लिए क्या भाई क्या करते हैं, देखिए बर्नौली थ्योरम के लिए भाई देखिए सब करेंगे, यहाँ पे देखिए वेंचुरीमीटर भी करेंगे, ऑरिफिमीटर भी करेंगे, नोजल और पिटोट ट्यूब, ये सब ऑल ऑफ एबव। चलिए क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पीजोमीटर यूज टू मेजर। तो पीजोमीटर, पीजोमीटर देखो मैं आपको क्लियर कर दूं, अभी थोड़ी देर रुक जाए। देखिए पीजोमीटर जो होता है वो देखिए यहाँ पे पीजोमीटर का क्या है, सी आंसर दे रखा है इसने, वेरी लो प्रेशर दे रखा है इसने, ठीक है, वेरी लो प्रेशर दे रखा है। बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं। पीजोमीटर जो होता है वो आपका मॉडरेट प्रेशर यूज़ करने के लिए होता है, ठीक है, moderate, M O D E R A T, moderate मतलब बीच का प्रेशर होता है, ना कम ना ज़्यादा, ठीक है। वो वेरी लो प्रेशर भी इसका कंडीशन हो सकता है, ठीक है। अगर वेरी लो प्रेशर अगर आपका आया तो वेरी लो प्रेशर लगाएंगे, अगर मॉडरेट प्रेशर आया तो सबसे पहला आंसर यही होगा, मॉडरेट प्रेशर। दूसरी क्या है, ओनली प्रेशर, लिक्विड प्रेशर को मेजरमेंट करते हैं, ठीक है, only liquid pressure, liquid pressure के लिए होता है, नॉट गैस, नॉट गैस के लिए, ठीक है, गैस के लिए यूज़ नहीं करते हैं पीजोमीटर को, ठीक है। तो चलिए, और ये देखो पीजोमीटर जो होता है वो आपका गेज प्रेशर और वैक्यूम प्रेशर, पी गेज और प्लस पी वैक्यूम दोनों को मेजरमेंट कर सकता है पीजोमीटर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following instrument can be use for measuring speed of aeroplane. तो स्पीड ऑफ एरोप्लेन भाई क्या होगा, स्पीड ऑफ एरोप्लेन देखिए पिटोट ट्यूब इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं सही बता रहा हूँ आपको, बहुत सारे क्वेश्चन मैंने बहुत सारे एग्जाम में देखा है, तो पिटोट ट्यूब होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन और आ गया, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछते हैं कि एरोप्लेन की स्पीड कैसे मेजरमेंट करता है, तो मुझे लग रहा है इसका स्पेशली वीडियो बनाना पड़ेगा, ठीक है, एरोप्लेन की, तो पिटोट ट्यूब हो गया। चलिए नेक्स्ट देखती है, यहाँ पे देखो, यहाँ देखिए which of the following instrument can be use for measuring speed of submarine moving in deep sea. तो सबमरीन डीप सी के लिए क्या करेंगे भाई, ये भी पिटोट ट्यूब होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, या बैरोमीटर भाई, बैरोमीटर के यूज कैसे करते हैं, बैरोमीटर का यूज यूज़ होता है, ठीक है, वो आपका क्या होगा, वेरी लो प्रेशर कि pressure in pipe channel, atmospheric pressure होता है, ठीक है। बैरोमीटर का यूज़ होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखिए, mercury is often use to, mercury is often use to barometer because, क्यों करते हैं भाई, आपका it is the best liquid होता है, गलत है ये। The height of barometer will be less and it vapour pressure is low that may be neglected, ठीक है। बी और सी ओ इसका आंसर हो जाएगा। बैरोमीटर मरकरी जो यूज़ करते हैं बैरोमीटर में, वो भाई क्यों करते हैं, low pressure, low vapour pressure के कारण करते हैं, ठीक है। उसका वेपर प्रेशर लो होता है, इसके कारण करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, डी इसका आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Newton law of viscosity is relationship between, Newton law of viscosity जो होता है वो क्या भाई, क्या होता है उसका, देखिए शियर स्ट्रेस, इसमें आंसर क्या देखा है, ए आंसर। देखिए shear stress and angular angular deformation होता है, ठीक है। तो क्या होता है वो, tau is equal to mu D U upon D Y, ठीक है। लाइक आपको वीडियो करना है, ठीक है, सौ क्वेश्चन है पूरे। यहाँ पे देखिए capillarity action is due to, capillarity action जो होती है वो क्या होती है, कैपिलरिटी एक्शन में जो होता है वो एडिशन दोनों होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए डी आंसर जो हो जाएगा ऑल ऑफ एबव, क्या all of above, surface tension भी होता है, कोहेजन ऑफ लिक्विड होता है, addition of liquid molecular molecular on the surface solid, ठीक है। तो ऑल ऑफ एबव होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, liquid transmit pressure equally in all direction, this is according to, ठीक है। लिक्विड ट्रांसमिट प्रेशर, तो ये पास्कल लॉ होता है भाई, ठीक है, पास्कल लॉ होता है, क्लियर, क्योंकि यहाँ पे ट्रांसफ़र इक्वल प्रेशर पड़ रहा है, ठीक है, किसी भी बॉडी पे, तो पास्कल लॉ होता है यहाँ पे। चलिए यहाँ देखिए ये क्वेश्चन देखिए, फ्री सरफेस है liquid tends to contact to the smallest position area due to area. तो यहाँ देखो फ्री सरफेस, तो ये आपका होगा भाई सरफेस टेंशन के कारण होता है। कोई भी बूंद है, आपने देखी होगी बारिश की बूंद जब गिरती है तो गोल गोल एरिया कर देती है, ठीक है। तो ये सब सरफेस टेंशन के कारण होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आजकल। यहाँ पे देखिए specific weight sea water is more than pure water because, तो सी वाटर जो होता है आपका समुद्र का पानी, वो उसका जो स्पेसिफिक वेट होता है क्यों होता है भाई, क्योंकि उसमें डिज़ोल्व सॉल्ट, सॉल्ट इसमें ज़्यादा होता है, इसलिए उसका जो डेंसिटी होती है वो भी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भाई क्या होगा भाई, डी ऑल ऑफ है। मतलब देखो सस्पेंड मैटर होते हैं उसके अंदर डिजोल्व सॉल्ट होता है, डिजोल्व एयर होती है, ठीक है। चलिए ये स्टेबल इक्विलिब्रियम ये तो कर लिया अपन ने। यहाँ देखिए a liquid wet wet of the solid in adhesion force as compare to cohesion force. तो देखिए यहाँ पे वेट की कंडीशन में जो पूछा गया है वो क्या आंसर होगा। यहाँ देखिए ये क्या पूछ रहा है, liquid would be wet solid. देखो सॉलिड की कंडीशन में पूछ रहा है उसके liquid would wet the solid, solid को वेट कर रहे हैं, adhesion force as compare to cohesion force. तो एडिशन जो फोर्स होगा वो, वो कोहेजन फोर्स के कंपैरिजन में वो ज़्यादा होगा, ठीक है। ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है, लिक्विड और कोहेसिव फोर्स के चैप्टर में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखिए falling drops of water become sphere due to the property. तो वाटर जो फॉल करता है बारिश का तो वो स्फीयर की फॉर्म होता है, मतलब वो होता है आपका गोल बूंद की, गोल बूंद होती है, तो वो किसके कारण होती है भाई, सरफेस टेंशन के कारण, ठीक है। तो सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ देखिए which of the following is unit of kinematic viscosity. वो क्या होता है भाई, काइनेमेटिक विस्कोसिटी आपकी स्टॉक होती है, ठीक है, डायनेमिक विस्कोसिटी होती है पास्कल, और यहाँ पे पॉइज भी होती है, मतलब लेकिन इस जो स्टॉक है वो आपकी काइनेमेटिक विस्कोसिटी की है। चलिए नेक्स्ट देखिए the buoyancy depends upon, buoyancy जो डिपेंड्स होगी भाई वो किस पे डिपेंड होगी, mass of the liquid displace, जिस पे, जिस पे मतलब लिक्विड डिस्प्लेस करेगा उसके मास पे डिपेंड करेगी बायोन्सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। तो यहाँ देखिए मैंने आपको सारे क्वेश्चन करा दिए, हंड्रेड क्वेश्चन करा दिए भाई। आपको देखो वीडियो को भाई लाइक ज़रूर कर देना है, और ठीक है। ये क्वेश्चन कुछ स्पीड टेस्ट थे, इसमें कुछ ज़्यादा मैंने आपको बताया नहीं है, एक दो क्वेश्चन आपके थोड़े से रॉन्ग आंसर इसमें लिखे हुए हैं, मैं कोई दिक्कत नहीं, उसको मैं क्लियर कर दूंगा। आपको mrk mechanical को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, सब्सक्राइब कर देना आप mrk mechanical को, ठीक है, और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा ना वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अच्छा वीडियो होगा। ये तो सब ये, ये वीडियो है ना वो कुछ स्पीड मोड में मैंने बनाया है आपको समझाने के लिए सिर्फ, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, लाइक भी कर देना। तो कल वीडियो को मैं स्पेशल वीडियो लेके आता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको इसकी PDF भी मिल जाएगी, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और टेस्ट करने के लिए आपको Telegram group, Telegram group को ज्वाइन करना पड़ेगा PDF और टेस्ट के लिए। तो Telegram ग्रुप पे कैसे ज्वाइन करोगे आप, सबसे पहले जाना है आपको कहाँ पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगी टेलीग्राम की, उसको पे क्लिक करोगे वैसे ही आप टेलीग्राम पे पहुँच जाओगे। अगर नहीं कर पा रहे हो तो टेलीग्राम डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे सर्च करना mrk mechanical, ठीक है, M E C H A N I C L. तो इस तरीके का लोगो दिखाई देगा वहाँ पे, ठीक है। ये है ना, ये लोगो ये दिख रहा है, ठीक है, ये वाला लोगो, इस तरीके का लोगो उसमें दिखाई देगा। तो वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे इसकी PDF मिल जाएगी आपको, अच्छी तरीके से PDF download कर लेना और पढ़ लेना, ठीक है। तो चलिए यहीं पे इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद।